आप लोगों को बताया दूंए अपडेट देती रहूंगी आप लोगों को तो आज ये इस जोथा महरम है और ये घर पे अमीन दाज बनाई है में दान बाहिस से मगवाए हैं हम लोगोंने पंदूर से खान मगवाए है और आज ये माशाला से मीन घर पे बहुत अच्छी डाल बनाई है लेकिन हम लोगों निश्वाय नहीं किये अभी सिर्फ हम लोग पारसल कर रहें इंशाला काला मौला पबूल करेंगा अभी पैठी हो रहा है और अभी हम लोग इमामबार कर जाएंगे महाजाती लंगर तक्सीम करेंगे और तर्यवने को घाना भी माशाला से इस्टार्ट कर दिया है अभी हम लोग जल्दी जल्दी नियास पैक कर रहे हैं क्योंकि मजलिस का टाइम हो रहा था तो हम बहुत ज़्यादा लेट भी हो गएंगे अब हम लोग नियास पैक करके इमाम बारगार जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि ताद जल्दी जल्दी हम लोग काम कर रहे हैं और आज 14 अगस्त भी है तो हम लोग तो मना भी नहीं सकते हैं क्योंकि आप लोग को पता है जहां नमास रसूल का गाम हो महां मुस्करा भी नहीं सकते हैं क्योंकि जल्दी में निकलना था घर से इसलिए है फाइनली हम लोग घर से निकलाएं मैं कंटीरियू नहीं कर सकी क्योंकि न्यास भी पैक करनी थी न्यास भी माशाला बहुत थी तो अभी हम लोग निकल गए हैं बहुत ज्यादा रशी बहुत ही ज्यादा रशार रश अर हैं यह만 ट्याट सब्ती देर खे पहुंस श्यादा जFF का और प्रम कंतिए जानाव कहती obs respectful ऐसलम pues ensemb Holy Qual Observable आपनों मुहम्मद शबीर का तुम सदका हो अब शेमे में बेटा तुम लाट कर नाना है माँ को यकी तुम माँ की बात रखोगे ये याद रहे खेमों में हैं प्यासे बचे जरिया पे अगर जाना हो सहरो हो जिके प्यासों तुम प्यास ना बुजाना हर वाल में तुम पर लाजम है शुकर खुदा का माशाला से ये अरम सब को मतलब सबीर करवा रहा था और हमें तो पता भी नहीं था चाचो के साथ कोम रहा था तो चाचो इसको लेगे सबीर पे तो कहने लगा कि मैं कुछ सब को पानी पिलाओंगा तो ये देखें किस तरह लोग प्यार कर रहे हैं मुला इस बच्चे की ड्यूटी कबूल करें और अब मैंने इसके बाद कोई शूट नहीं किया क्योंके हम लोग मजलिस से जब घर आए तो बहुत ज़्यादा थक गए थे मैंने व्लॉगी नहीं खतम किया था इसलिए बहुत ज़्यादा ही थक गए थे तो नेक्स डे अमी यह सब सिस्टर बैट के न्याज बना रहे हैं मतलब अभी समानी इसमानी काट रहे हैं तो मैंने सोचा कि यही से स्टार्ट कर ती हूं वीडियो और ये देखे हम सब सवेरा पी भी आगई है तो हम सब सिस्टर बेट के समान इê मतलब है पालक कट कर रहें एज देख सकते हैं अब सवेरा पी ने हमें जोइन कर लिया है अब सवेरा पी आप बताएं हम कैसे बनाएंगे पालक यह देखेंगे अभी हम पालक को वाश्क कर रहे हैं बहुत सारा पालक था हाथ भी ठक गए काट काट के तो यह हमने अभी बॉइल करने रख दिया है अभी हम लोग पालक वग और बस कल का मैं continue नहीं कर सकी क्योंकि टाइम ही नहीं मिला मुझे तो बीबी में एक जगह जा रही है तो वहां भी मैं आपको continue रही रख सकती इंशाला वहां से आने के बाद घर फिर मैं आपको दिखाऊंगी घर पे किस तरह नहीं नहीं आसते है यार सवेरा पी नहीं और अ अभी एमी को मैंने समान आदा काटके दिया आदा मैं काटोंगी क्योंकि मुझे साथ शाथ वीडियो भी बनानी है तो ताकिता बंदा आय तो उसको फोलो करें यह देखेंगे मैंने भाई को दी आइफ़ों वो वीडियो शूट कर रहे हैं और नहीं का मैं ठिमाटर काट ल मसाले में हमने अधरक लसन डालिये चिकन, प्यास, टिमाटर, दनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, लाल मिरिच, नमक, हल्दी और भी जो हजबे जाइका जो आपको पसंदो मसालों में आप वो सब कुछ हैड कर सकते हैं और हमने इसमें शान मसाले भी कु में वो इसमें मसाले में एड की और माशाला से बहुत मज़ेदार पालक नजर आ रही है और दिख भी रही है जब खाएंगे तो हम आपको बताएंगे बहुत अच्छा बनाएं लेकिन अभी जो फील बेक आ रहा है बहुत अच्छा आ रहा है यह देखें यह नान आ चुके हैं ठीक है और सब बैठे हुएं क्योंकि हमने सबने पैक करना और यह देखें सालन भी हमारा बिल्कुल त्यार हो गया यह हम उसको बाहर रखेंगे इसको थोड़ा ठंडा करके इसको रोटियां पैक करेंगे अब और इसी के साथ मैं अपना विलोग यहीं खतम करती हूं औ और इन्शालला नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे अल्ला हफीज